हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे rvnl की, और इसके बारे में मैंने कल वीडियो बनाया था और कुछ बातें बताना भूल गया था, तो वो भी मैं इस, इस वीडियो में शेयर करूंगा। तो बिल्कुल बने रहिए इस वीडियो के साथ। जो लोग नए हैं वो उनको मैं बता दूं कि इसके पूरे फंडामेंटल की भी हम चर्चा करेंगे और उसके टेक्निकल चार्ट की भी हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ भी आपको बता दूं कि बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी इसके अंदर मिल सकती है। तो जो लोग इसके अंदर ऑलरेडी होल्डिंग रखते हैं वो भी देखें, और जो लोग नया बाय करना चाहते हैं वो भी ज़रूर देखें। और सबसे पहले तो आज अगर इसके अंदर देखें तो बिल्कुल कंसोलिडेशन रहा। कल मैंने वही चीज़ बताई थी कि अब इसके अंदर जो तेज़ी आई है थोड़ा सा जो है इसके अंदर पोज ले सकती है, ये तेज़ी रुक सकती है। उसका मैंने रीज़न भी बताया था, वो रीज़न इस वीडियो में भी मैं शेयर करूंगा। और मेरा कल का वीडियो आप ज़रूर देखें, बहुत ही अच्छी तरीके से जो है उसके अंदर मैंने डिटेल में आपको सारी की सारी बातें भी बताई है। और साथ ही साथ अब देखें तो मैं आपको बताना, कल मैंने ये चीज़ बताना भूल गया कि मैंने खुद ने जो कि मैंने इसके अंदर जो मेरी भी इसके अंदर होल्डिंग थी, यहाँ एक महीने पहले आप खुद देख सकते हैं कि साठ रुपये के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था एक महीने पहले। और उसके बाद देखें तो चार वीडियो एक्चुअली मैंने बनाए और कल मैंने ये वीडियो बनाया था एक सौ चार रुपये के ऊपर इसने क्लोजिंग दी थी। और इसका जो हाई है वो आप खुद देख सकते हैं कि तकरीबन एक सौ पंद्रह रुपये के करीब करीब जो है इसने हाई बनाया था। और अगर रिटर्न की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पचपन परसेंट के रिटर्न तो आज दिख रहे हैं, लेकिन अगर एक सौ पंद्रह रुपये का लेवल को देखेंगे तो ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगे तो आप लाइक ज़रूर करें, जो भी लोग Share market के अंदर जुड़े हुए हैं उनके साथ शेयर करें, और मेरे चैनल को ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें। और यहाँ पर अगर देखें तो आज के खास सबसे पहले तो कारोबार की हम बात कर लेते हैं कि कितने वॉल्यूम रहा, कितनी डिलीवरी रही। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर डिलीवरेबल वॉल्यूम देखें तो एक करोड़ और दस लाख की यहाँ पर डिलीवरी उठी है, और वो भी ग्यारह परसेंट के आसपास की। टोटल वॉल्यूम की तो अगर बात करें तो दस करोड़ के आसपास का वॉल्यूम रहा। और कंपनी की यहाँ पर इसकी मार्केट के अगर आप देखें तो ये तो अगर देखें तो लाख में है, तो ये आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन लगेगा। अगर आप इसको दो सिरा अगर दो पॉइंट काट काट देंगे तो मतलब कि तकरीबन तकरीबन ये इक्कीस हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास की ये इसका मार्केट कैप है। इतनी छोटी कंपनी में इतना ज़्यादा जो है डिलीवरी उठ रही है, और कल की डिलीवरी थी इससे भी ज़्यादा उठी थी। फिलहाल हम यहाँ पर बीएसई के ऊपर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर अगर देखें तो साढ़े आठ लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है। और ये रहा कल की बात। यहाँ पर आप देख सकते हैं कल के दिन छब्बीस अप्रैल को इकतीस मिलियन यानी कि तीन करोड़ के आसपास की यहाँ पर डिलीवरी उठी थी। ज़रा सोचिए इतनी छोटी कंपनी में। तो मेरा कहने का मतलब इसका यही है कि इस त-, मतलब कि इतनी अगर डिलीवरी उठी है तो इतने यहाँ पर बायर्स अगर इसने खरीदा है, हो सकता है कि ये, अ, इसके अंदर ज़्यादा पॉसिबिलिटी तो यही है कि इसके अंदर बड़े प्लेयर्स ने माल खरीदा होगा। और मतलब कि ये मोमेंटम जो इसके अंदर शुरू हुआ है वो ऐसा ही ख़त्म नहीं हो सकता। तो अगर इसके अंदर गिरावट आती है तो आप एक अपॉर्चुनिटी को ढूंढ सकते हैं। और यहाँ पर अगर देखें तो एक तेज़ी बरकरार रह सकती है। फिलहाल अगर देखें तो थोड़ी बहुत पॉज इसके अंदर आ सकता है, लेकिन बहुत ही जल्द फिर से जो है इसके अंदर एक तेज़ी आ सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है। साथ ही साथ इसका अगर वीक, पूरे वीक की बात करें तो डेली इसके अंदर अगर देखें तो उन्नीस मिलियन यानी कि दो करोड़ के आसपास जो है शेयर यहाँ पर इसने डिलीवरी उठी है पूरे हफ्ते की अगर बात करें तो I think पाँच दिन की यहाँ पर बात हो रही है, तो दस करोड़ के आसपास की जो है डिलीवरी उठी है, यहाँ आप मानकर चल सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। साथ ही साथ आज की अगर बात करें तो एक इसको ऑर्डर मिला है, सत्ताईस तारीख है आज, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको जो ऑर्डर मिला उसकी डिटेल जो है यहाँ पर आगे है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो ऑर्डर जो है तकरीबन एक सौ इक्कीस करोड़ का ऑर्डर है, और I think इनको ये पूरा करने का टाइम है जो कि, अ, डेढ़ साल के आसपास का है। तो एक सौ इक्कीस करोड़ का ऑर्डर है और इसकी जो ऑर्डर बुक है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर फिलहाल इस वीडियो में मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन उसके, अ, पूरे फंडामेंटल वीडियो में फिर से जो है, अ, नेक्स्ट वीडियो को अगर बनाऊंगा तो उसके ऊपर मैं आपको दिखाऊंगा। काफ़ी स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक है। फिलहाल इसके, अ, फंडामेंटल की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया आप देख सकते हैं कि इक्कीस हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप, और इसके अंदर अगर एक ही दिन के अंदर, जबकि कल की बात हो कि तीन करोड़ शेयर अगर उठते हैं तो मतलब, और इसका प्राइस जो है सौ रुपये की एवरेज के ऊपर, आप ये, ये एग्जाम्पल है, तो तीन सौ करोड़ का माल जो है एक ही दिन के अंदर उठता है, तो मतलब कि कहीं ना कहीं लोग इसके अंदर एक वैल्यू देख रहे होंगे। और यहाँ पर अगर देखें तो इसकी बुक वैल्यू तैंतीस रुपये है। और आगे भी हम देख लेते हैं इसका return on capital employ, return on equity भी सोलह परसेंट, सत्रह परसेंट से बीस परसेंट के आसपास, तो काफ़ी बढ़िया। और इसके क्वार्टरली रिजल्ट सबसे पहले देख ले हैं तो इसका रेवेन्यू अगर साल दर साल देखें तो फ्लैट है, लेकिन इसका जो नेट प्रॉफिट है वो उसके अंदर जो है अच्छा खासा इजाफा रहा, तकरीबन तीस परसेंट के आसपास का। और ईपीएस की अगर बात करें तो वो भी एक रुपये और अस्सी पैसे के आसपास का आया है। और आगे बढ़ते हैं इसके अब ये पूरे साल की अगर बात करें रिजल्ट की, तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं बताऊँ कि 2015 से लेकर अब तक इसके रेवेन्यू के अंदर बात करें तो 3000 करोड़ से बढ़कर 21000 करोड़, तो मतलब कि सात गुना इसका रेवेन्यू हुआ है पिछले सात आठ सालों में। तो ये काफ़ी इसके अंदर आप ये भी देख सकते हैं कि ग्रोथ जो है वो अच्छी खासी बनी हुई है और ये आगे भी बनी रह सकती है। और साथ ही साथ नेट प्रॉफिट की भी अगर बात करें तो वो भी साढ़े तीन सौ सैंतीस करोड़ से बढ़कर इस साल जो है चौदह सौ चालीस करोड़ के आने, इसमें आने की संभावना है। अभी एक क्वार्टर का रिजल्ट इसका जो है मार्च क्वार्टर का बाकी है, तीन क्वार्टर के रिजल्ट आ चुके हैं। तो यहाँ पर एक ये कैलकुलेशन है, एक पॉसिबिलिटी है पूरे साल के रिजल्ट की। और इस साल का इसका ईपीएस अगर देखें तो सात रुपये आ सकता है। और अब इसके जो है पीएस की हम कंपैरिजन कर लेते हैं, ये सारे के सारे इसके लिस्टेड पीएस है। अगर पी रेशियो के मुकाबले इसकी वैल्यूएशन हम निकालने की कोशिश करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी जो एवरेज है ये सारी के सारी लिस्टेड पीएस की वो तकरीबन सत्रह के पी के आसपास है। अगर सात को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे सत्रह से तो इसका जवाब एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस रुपये के बीच बीच ये आ सकता है। तो इसी वजह से जो है दोस्तों यहाँ पर एक सौ पंद्रह के आसपास जो है इसने एक रेजिस्टेंस फेस किया, ऐसा मुझे लग रहा है। काफ़ी जो फंड मैनेजर्स होते हैं, बड़े प्लेयर्स होते हैं, वो जो है कहीं ना कहीं जहाँ पर ये रेजिस्टेंस बड़ा रेजिस्टेंस फेस करते हैं। अब इतना ज़्यादा वॉल्यूम रहा, तीन करोड़ के आसपास की डिलीवरी उठी, तो कहीं ना कहीं किन्होंने कई लोगों ने वहाँ पर बेचा, कई लोगों ने इसके अंदर खरीदा भी है। तो ये कहीं ना कहीं जो है फंडामेंटली अभी ये फेयर प्राइस के ऊपर चल रहा है, ये बात आप मानकर चल सकते हैं। लेकिन इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है क्योंकि कई लोगों ने नीचे में भी खरीदा होगा। और जो नए बायर्स है ये भी मैं आपको बता दूं, वो मतलब कि फ्यूचर के लिए जो है बाय करने के लिए आए हो गए, ऐसा मुझे लग रहा है। और जो सेलर्स है उनका टारगेट अचीव हो गया है तो वो मतलब कि इसलिए जो है सेल्स करके निकल गए होंगे। और वो फिर ये चलता रहता है, वो फिर जो है दूसरे शेयर के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, और ऐसा मुझे लग रहा है। ये फंड मैनेजर्स होते हैं उनका जो है यही जो है एक रूल होता है। और ये इसकी बैलेंस शीट हम देख लेते हैं तो इसका अगर बोरोविंग देखेंगे मतलब कि कर्जा कितना है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं तकरीबन 6000 करोड़ के आसपास का। तो ये कंफर्टेबल जोन में है, ना ही बहुत कम है ना ही बहुत ज़्यादा। और जो ये 6000 करोड़ का कर्जा भी दिख रहा है ये भी कहीं ना कहीं इसकी कैपेसिटी को एक्सपेंड करने के लिए उन्होंने उठाया होगा। और यहाँ पर ये इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर देखें तो एफआईएस की बात करें तो अगर साल दर साल हम देखेंगे तो एफआईएस की होल्डिंग थोड़ी सी बड़ी है, हालांकि क्वार्टरली थोड़ी सी घटी है लेकिन साल दर साल इसकी होल्डिंग बड़ी है। साथ ही साथ डीआईएस तो उनकी होल्डिंग अगर देखेंगे तो वो थोड़ी सी जो है घटी है और क्वार्टरली अगर देखें तो फ्लैट है। पब्लिक शेयर होल्डिंग तो वो भी अगर देखें तो थोड़ी बहुत एक परसेंट के आसपास की बड़ी है। बाकी प्रमोटर के पास जो है अच्छा खासा माल है सेवेंटी एट परसेंट के आसपास। और ये सरकारी कंपनी है, ये भी बात आप जान लें। अब इसके टेक्निकल चार्ट के ऊपर बात कर लेते हैं।
सबसे पहले तो आज का हम ये पंद्रह मिनट का चार्ट देखते हैं। तो आ, मतलब कि ये ये कल की बात है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो कल इसने एक सौ पंद्रह रुपये का हाई बनाया, एकदम नीचे आया सौ रुपये के ऊपर इसने एक जो है सपोर्ट लिया, उसके बाद फिर से यहाँ पर इसने जो है एक सौ बारह रुपये तक का हाई बनाया। तो यहाँ पर एक चीज़ आप नोट करिए कि एक ये लोअर हाई की सिचुएशन बनना स्टार्ट हुआ है यहाँ पर। और आज के दिन, ये आज का दिन है, पूरे दिन अगर देखें तो कंसोलिडेशन रहा, अच्छे खासा वॉल्यूम रहा, लेकिन जिनको जो है सेल करना था वो सेल कर निकल रहे थे, जो नए बायर्स थे जिनको बाय करना था वो बाय कर रहे थे। और यहाँ पर ये इसका फाइव मिनट का चार्ट है, इसके अंदर आपको अच्छे से दिखेगा। ये पूरा का पूरा दिन अगर देखें तो ज़्यादा कुछ नहीं, इसके अंदर कंसोलिडेशन ही रहा, कल भी मैंने वही बताया था। और सौ रुपये के ऊपर जो है अच्छा खासा इसको जो है एक सपोर्ट है। ये सपोर्ट क्यों है ये भी मैं आपको बताता हूँ कि ये सपोर्ट क्यों ये सौ रुपये पर ले रहा है। और अभी यहाँ पर अच्छा खासा सपोर्ट भी है, उसका रीज़न एक तो ये है, इसका जो मल्टीपल रेजिस्टेंट था, मल्टी ईयर रेजिस्टेंट, जो 2022 में इसने यहाँ पर दो बार इसके के आसपास 85 रुपीज़ के आसपास जो है इसने एक रेजिस्टेंट फेस किया था। यहाँ पर मैंने टिक किया हुआ है 84 85 रुपीज़। उसके बाद अगर देखें तो ये एक सौ पंद्रह रुपये का एक हाई बनाता है, तो ये इसके अंदर तीस रुपये की मतलब की तेज़ी आती है। और अब इसका जो 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट है ये तकरीबन तकरीबन सौ रुपये है। ये बात आप जो है इसी वजह से जो है ये सौ रुपये का जो लेवल है अभी अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट ये ले रहा है। मेरे मुझे लगता है कि आप बात को समझ रहे होंगे। ये वीकली चार्ट है फिलहाल इसका, लेकिन ये एक जो है कैलकुलेशन रहता है टेक्निकल चार्ट के ऊपर। ये 25 परसेंट का, 33 परसेंट, फिफ्टी परसेंट का ये जो रिट्रेसमेंट लेवल होता है, और ये अभी 50 परसेंट जो है रिट्रेसमेंट जो है उसका जो तेज़ी आई थी, जो नई तेज़ी, फ्रेश तेज़ी, उसका जो 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट सौ रुपये के ऊपर है। इसलिए कल और आज जो है वहाँ पर इसने एक अच्छा खासा सपोर्ट लिया। और आगे इसका मंथली चार्ट जब हम देखते हैं तो इसके अंदर ज़्यादा कुछ तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप इसकी मूविंग एवरेज सारी की सारी देख सकते हैं। और ये जो इस महीने की मूविंग एवरेज है, फाइव महीने की जो मूविंग एवरेज है जो कि सबसे फास्ट है, आने वाले महीने में ये हो सकता है कि 85 के करीब करीब आ जाए, मतलब कि मई महीने में ही ये यहाँ तक ये जो है आ सकती है। तो 85 रुपीज़ जो है एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। और 85 से 90 रुपीज़ के बीच में अगर ये आता है, ये नए बायर्स के लिए है तो बहुत ही बढ़िया रह सकता है। लेकिन उससे पहले भी देखें तो कहीं इसके जो है एक सपोर्ट इसके रह सक, रहते हैं, मतलब कि रह सकते हैं। और ये इसका डेली चार्ट है, इसके अंदर अगर देखेंगे तो तो जो लोग, अब आप ध्यान से सुने कि इसके अंदर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं वो क्या कर सकते हैं। बाकी देखिए मर्जी आपकी है कि, लेकिन क्या स्ट्रेटेजी रह सकती है according to according to me, मुझे क्या लग रहा है वो आप इसके अंदर कर सकते हैं। एक तो आप इसके अंदर सबसे आसान तरीका है कि आप अपने हिसाब से इसके अंदर एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखकर इसके अंदर अपना होल्ड रख सकते हैं। और मतलब कि एक कोई स्टॉप लॉस रख सकते हैं अगर आप प्रॉफिट में है कि अगर सौ रुपये का लेवल टूटे तो आप तुरंत इसके अंदर बेच दें। और उसके अंदर बाद जो है इसके अंदर थोड़ा सा आप एक्टिव रहे, जैसे ही ये थोड़ा सा और नीचे आता है और जब भी आपको लगे कि अब यहाँ से जो है इसके अंदर फिर से जो है एक तेज़ी आ सकती है, तब आप इसके अंदर अगर चाहे तो फिर से बाई कर सकते हैं। एक तो ये आपकी जो है एक स्ट्रेटेजी रह सकती है। और आप चाहे तो पार्शियल प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं या पूरा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। और जो लोग नया इसके अंदर खरीदना चाहते हैं तो वो भी ज़रूर देखें, अब वो जो है सपोर्ट कहाँ पर बन सकता है वो आप ज़रूर देखें। और साथ ही साथ एक अच्छी रणनीति यहाँ पर यह रह सकती है कि क्योंकि कोई नहीं बता सकता कि एक्चुअल सपोर्ट ये कहाँ पर लेगा, तो एक साथ बाई ना करके अगर आप दो स्टेप में बाई कर सकते हैं या फिर तीन स्टेप में बाई करते हैं या स्टेगर वे में बाई करते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहता है। इनसे जो प्राइस जो है वो एक एवरेज हो, हो जाती है। और भले ही आप कम शेयर लें लेकिन आपको प्रॉफिट तो फिर भी मिलेगा। मतलब कि अगर आपने सौ शेयर लेने हैं, ये एक एग्जाम्पल है, सौ शेयर अगर आपको लेने हैं और आप पचास पचास करके इसके अंदर बाई करते हैं तो यह ज़्यादा बेहतर रहता है। भले ही आप पचास ले उसके बाद इसके अंदर तेज़ी आ जाए, लेकिन फिर भी आपको मुनाफा तो मिलेगा ही मिलेगा। मतलब कि फिर उसके बाद जो है आपको अफसोस नहीं करना है। अगर गिर गया नीचे में तो जो है आपके पास एक एवरेज करने के लिए एक आपके पास जो मतलब कि एक एवरेज करने के लिए ऑप्शन भी रहता है। तो अगर इसके अंदर हम सबसे पहले तो सपोर्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर भी इसका प्राइस एक सौ तीन रुपये है। नीचे में मुझे ऐसा लग रहा है कि सबसे पहला सपोर्ट तो ये सौ रुपये है, लेकिन ये इसको कभी भी तोड़ सकता है कुछ इसके अंदर अगर देखें तो। उसके बाद देखें तो नाइन्टी फाइव रुपीज़, उसके बाद नाइन्टी रुपीज़ और उसके बाद eighty five rupees. Round figure number मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो है याद रखने में आसानी रहती है। बाकी इसके अंदर आप एक दो रुपये ऊपर नीचे रख सकते हैं। और सौ रुपये का लेवल तो अगर थोड़ा सा ज़्यादा झटका आता है तो इसके अंदर ये इसको टूट सकता है। उसके बाद देखें तो ये नाइन्टी रुपीज़ और एटी फाइव रुपीज़ का तो मैंने लेवल आपको बोला कि यहाँ पर इसने एक मल्टी ईयर रेजिस्टेंट फेस किया था, तो यहाँ पर तो अच्छा खासा सपोर्ट है ही। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि उससे पहले ही, जैसे कि ये नाइन्टी का लेवल है वो भी अच्छा खासा एक इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि वहाँ पर भी जो है ये सपोर्ट ले सकता है। कई बार ऐसा होता है कि एकदम जो सपोर्ट एक्चुअल होता है वहाँ तक नहीं जाता, उससे पहले ही ये सपोर्ट ले लेता है। तो ये सभी के सभी लेवल्स जो है एक अच्छे खासा सपोर्ट यहाँ पर बन सकते हैं। और तेज़ी की अगर बात करें, रेजिस्टेंट की बात करें तो एक सौ पंद्रह रुपये जो कि यहाँ पर इसने ऑलरेडी एक रेजिस्टेंट ले लिया है। और आने वाले जो इसका ईपीएस है, इसके फंडामेंटल की अगर बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये तकरीबन तकरीबन दस रुपये तक आ सकता है। तो उस हिसाब से अगर देखोगे तो इसके अंदर एक सौ तीस रुपये का लेवल, उसके बाद देखें तो एक सौ पचास, और उसके बाद अगर देखेंगे तो एक सौ सत्तर रुपये तक का लेवल इसके अंदर, ये इसके अंदर एक यहाँ तक जाने की एक पॉसिबिलिटी है, ऐसा मुझे लग रहा है। साथ ही साथ ये जो एटी फाइव रुपीज़ का लेवल है उसको अगर दो गुना करेंगे तो वो भी जो है एक सौ सत्तर रुपये का प्राइस बनता है। तो वहाँ तक जाने की इसके अंदर एक संभावना दिख रही है आने वाले थोड़े से लंबे समय की यहाँ पर बात हो रही है। बाकी नीचे में मिलता है तो गिरावट में इसके अंदर एक अच्छा खासा मौका बन सकता है, because इसके अंदर जैसा यहाँ पर वॉल्यूम रहा तो एक्चुअली ये जो थोड़ी बहुत अगर दस पंद्रह परसेंट की अगर आप शॉर्ट टर्म में तेज़ी की अगर बात करें या ट्रेडिंग की बात करें तो अच्छा खासा मौका बन सकता है। जैसे ही इसके अंदर गिरावट आती है तो जो भी सपोर्ट मैंने दिखाए तो वहाँ पर जो है आप अपनी नज़र रख सकते हैं और ये मोमेंटम जो है तेज़ी का थोड़ा बहुत बरकरार रह सकता है, क्योंकि मुझे ऐसा मुझे लग रहा है क्योंकि डिलीवरी जो है वो काफ़ी इसके अंदर उठी है। तो इसके ऊपर जो है आप अपनी नज़र बनाकर रख सकते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों के ऊपर अपनी नज़र बनाकर रख सकते हैं। तो आज के वीडियो में आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर ले। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी अपनी रिसर्च करे, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेजोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.